कांग्रेस के राज्यसभा सांसद पीएल पुनिया का कहना है कि प्रज्ञा ठाकुर जी ने माफी मांगी कि नहीं, विवाद ये नहीं है। विवाद ये है कि उनकी विचारधारा है वो गांधी जी को देशभक्त नहीं मानती, गांधी जी के हत्यारे को देशभक्त मानती है। पीएल पुनिया से बातचीत की हमारे सहयोगी फरहा खान ने।
साध्वी प्रज्ञा ने जिस तरीके का विवादित बयान दिया है और माफी भी मांग ली, उसी पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ कांग्रेस के वरिष्ठ नेता पीएल पुनिया। मैं आपसे जानना चाहूंगी, जिस तरीके का उन्होंने बयान दिया, अब दो बार वो माफी भी मांग चुकी हैं, तो कांग्रेस और उनसे क्या चाहती है?
देखिए, साध्वी प्रज्ञा जी माफी मांगी कि नहीं मांगी ये विवाद नहीं है। विवाद ये है कि ये उनकी विचारधारा है। वो गांधी जी को देशभक्त नहीं मानती। वो NathuramGodse जो राष्ट्रपिता के हत्यारे हैं उनको देशभक्त मानती है। पहले भी बयान दिया, प्रधानमंत्री जी ने स्वयं कहा कि मैं उन्हें इस बयान के लिए मन से कभी माफ नहीं कर पाऊंगा, और ये बात करके ख़त्म कर दी। अगर प्रधानमंत्री जी इसका संज्ञान लेते और कठोरता से उनको चेतावनी देते कि भविष्य में नहीं होना चाहिए तो ये कभी ना होता। लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया, नहीं, फिर ये बयान आया। और जो जिस तरह की माफ़ी मांगी है उनको स्पष्ट रूप से स्वीकार करना चाहिए। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी देशभक्त हैं, राष्ट्रभक्त हैं, देश के राष्ट्रपिता हैं, और NathuramGodse एक आतंकवादी है, स्पष्ट रूप से कहना चाहिए।
कांग्रेस इस पर कोई और कार्रवाई चाहती है, कुछ चाहती है?
देखिए, केवल ये कह देना कि उनको डिफेंस कमेटी से हटा दिया है, क्या फ़र्क पड़ता है? उन्हें पार्लियामेंट्री पार्टी की कमेटी में मीटिंग में आने से मना कर दिया है। वो सांसद है, वो लोकसभा अटेंड कर सकती हैं, उस पर कोई प्रतिबंध नहीं है। जो बोले बोल सकती हैं, उसमें कोई प्रतिबंध नहीं है। तो ये भारतीय जनता पार्टी ने केवल दिखावटी कार्रवाई की है।
बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। कैमरा पर्सन अमित के साथ मैं फराह खान, R9 TV Delhi.